अस्सलाम वालेकुम, मैं homoeopathic doctor Erum Butt, vice chairperson COH Pakistan. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है NASAL POLYPS. NASAL POLYPS जो होते हैं ये स्मॉल बिनाइन ग्रोथ होती हैं। बिनाइन से मतलब नॉन कैंसरस स्मॉल ग्रोथ होती हैं जो हमारी नेज़ल कैविटी के अंदर बन जाती हैं और इनके बनने की वजह से बहुत सारे हेल्थ इश्यूज़ जो हैं हमारे सामने आते हैं। ये ग्रोथ जो होती हैं पेनलेस होती हैं और होम्योपैथिक अद्विया के ज़रिए हम इन ग्रोथ को ख़त्म कर देते हैं। तो ये जो ग्रोथ हैं याद रखिए ये बेनाइन होती हैं। अगर अपने साइज़ में बहुत छोटी हों तो किसी तरह की कोई प्रॉब्लम पैदा नहीं करती, लेकिन अगर ये अपने साइज़ में थोड़ी बड़ी हो जाएं तो फिर हमारे सामने जो है रेस्पिरेटरी जो प्रॉब्लम्स हैं वो सामने आती हैं। बहुत सारी वजूहात हैं जिनकी वजह से ये ग्रोथ पैदा हो जाती हैं, <clears throat> जैसे कि एस्थमा है, sinusitis है, hayfever है और इम्यून डेफिशिएंसी है। ये चीज़ें जो हैं अगर हमारे अंदर पाई जा रही हैं तो उसके नतीजे में बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि हमारे नाक के अंदर ये पॉलिप्स बनना शुरू हो जाए। ये पॉलिप जब बनते हैं तो जिस तरह मैंने आपको कहा कि अगर अपने साइज़ में छोटे हों तो कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करते, लेकिन अगर अपने साइज़ में बड़े हो जाएं तो फिर हमें मुख्तलिफ़ किस्म की प्रॉब्लम जो हैं वो दरपेश होती हैं, जैसे कि सांस लेने में दुश्वारी आती है, मुंह खोल कर सांस लेना पड़ता है, छींकें बहुत ज़्यादा आती हैं, स्मेल जो है वो हमारी ख़त्म होकर रह जाती है या कम होकर रह जाती है, हलक में केरा गिरता है, सर में दर्द रहता है, नाक बेतहाशा बहता है, नाक बंद हो जाता है। और इसी तरह जो सांस के हवाले से जो हमारी प्रॉब्लम है, जिस तरह मैंने आपको कहा कि ये फिर हमारे सामने आती हैं और नतीजे के तौर पर हमें इन प्रॉब्लम की वजह से बुखार भी हो सकता है, हमारी रूटीन की लाइफ भी डिस्टर्ब हो सकती है। क्यों? छींकें जब बेतहाशा आएंगी तो आप कोई काम नहीं कर सकेंगे। इसी तरह हमारी ज़िंदगी का दारोमदार सांस लेने के ऊपर है। जब हम सांस प्रॉपर तौर पर नहीं ले सकेंगे तो ऑटोमेटिकली जो है हमारी ज़िंदगी के जो रोज़मर्रा के काम हैं वो मुतासर होकर रह जाएंगे। जिन लोगों में नेज़ल पॉलिप पाया जाता है, अद्वियात के अलावा उन लोगों को चाहिए कि अपनी खुराक में ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल बंद कर दें जो नज़ला ज़ुकाम को बढ़ाती हैं। एक तो उनके अंदर जो पॉलिप पाया जा रहा है वही उनके नज़ला ज़ुकाम का बायस है, उसी की वजह से हर वक्त उनका नाक बहेगा, उनका नाक बंद रहेगा, छींकें बेतहाशा आएंगी। और जब वो परहेज़ नहीं करेंगे और ठंडी और खट्टी अशिया का इस्तेमाल करेंगे तो उनके मसाइल जो हैं वो ट्रिगर कर जाएंगे। लिहाजा अद्वियात के साथ आपने अपने पेशेंट को खाने पीने में एहतियात ज़रूर बतानी है कि बहुत ज़्यादा खट्टी अशिया का और बहुत ज़्यादा ठंडी अशिया का इस्तेमाल उन्होंने नहीं करना है।
पॉलिप जब नाक में होगा तो सिम्टम्स आपके पास यही आएंगे, यही साइन और सिम्टम्स आएंगे जो मैंने आपको बताए हैं। अब आपने अपनी होम्योपैथिक दवा का इंतखाब करना है। अगर मैं आपको टॉप ग्रेड मेडिसिन बताऊं जो कि इस मामले में शोहरत रखती हैं और आंखें बंद कर कर लोग इस्तेमाल करवाते हैं, तो वो दो मेडिसिन है जिनमें से एक लेमना है और दूसरा ट्यूक्रियम है। ये वो अद्वियात हैं जो नाम के ऊपर इस्तेमाल करवाई जाती है और हमारी होम्योपैथी में चूँकि एक वसी रेंज है अद्विया की जो नेज़ल पॉलिप के लिए इस्तेमाल करवाई जाती हैं, जो आपके सिम्टम्स के ऊपर करेक्टरिस्टिक सिम्टम्स की बुनियाद पर इस्तेमाल करवाई जाती हैं। तो मैं आपको आज टॉप ग्रेड मेडिसिन बताऊंगी जो इन अलामात के ऊपर इस्तेमाल करवाई जाती हैं। अब देखिए, मैंने आपको कहा कि पेशेंट को छींकें बहुत ज़्यादा आती हैं, बेतहाशा छींकें आती हैं, छींकें रुकती ही नहीं हैं। तो छींकों के ऊपर ऊपर अगर आप जाएंगे तो आपकी अद्वियात एकोनाइट है, इलियम सीपा है, नेट्रम म्योर है, सबाडीला है। आप इन अद्वियात को इस्तेमाल करवा सकते हैं। फिर अगर पेशेंट को बहुत ज़्यादा सर्दी लगती है, पेशेंट बहुत ज़्यादा चिली है और नाक के मसाइल आ रहे हैं, नाक बंद रहता है, पॉलिप बना हुआ है, तो याद रखिए पॉलिप की बेहतरीन अद्विया में से एक दवाई जो है वो कलकेरिया कार्ब है। और मैं कलकेरिया कार्ब के हवाले से आपको हमेशा कहती हूँ कि एक मिजाजी दवा है, कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी है। पेशेंट को देखकर आपको पता चल जाएगा कि ये कलकेरिया का पेशेंट है। इन लोगों को बहुत ज़्यादा सर्दी लगती है, चिली पेशेंट होते हैं ये लोग, और इसमें जो नेज़ल पॉलिप पाया जाता है वो लेफ़्ट साइड का पाया जाता है। अब साइड की बुनियाद के ऊपर अगर हम आते हैं तो देखिए सेंगोनेरिया हमारी राइट साइडेड मेडिसिन है और सेंगोनेरिया में भी नाक के हवाले से, पॉलिप्स के हवाले से बहुत सारे हमें सिम्टम्स मिलते हैं। सेंगोनेरिया को अगर आपने पहचानना हो ना तो एक तो ये राइट साइडेड मेडिसिन है, दूसरे जब आप सेंगोनेरिया के पेशेंट को देखेंगे ना तो आपको उसके चीक्स के ऊपर एक गोल दायरा बना हुआ नज़र आएगा, यानी उसके चीक्स जो हैं वो दायरे की सूरत में, दोनों चीक्स दायरे की सूरत में रेड हुए होंगे। और चाहे ये कंडीशन किसी भी मर्ज़ के साथ पाई जाए, आप सेंगोनेरिया का इस्तेमाल करवाइए। वरना अगर राइट साइड नेज़ल पॉलिप पाया जा रहा है तो आप राइट साइड की बुनियाद पर ही सेंगोनेरिया का इस्तेमाल कर सकते हैं। काली बाई क्रोमियम हमारी बेहतरीन मेडिसिन है जो नेज़ल पॉलिप में इस्तेमाल होती है। अब काली बाई का करेक्टरिस्टिक क्या है कि काली बाई में हलक में केरा गिरता है, पोस्ट नेज़ल डिस्चार्ज होती है, चाहे वो क्रॉनिक है चाहे वो एक्यूट है, दोनों सूरतों में काली बाई का इस्तेमाल किया जाता है। फिर काली बाई का एक और करेक्टरिस्टिक है कि काली बाई की जितने भी म्यूकस डिस्चार्जेस होते हैं वो नाक से हो रहे हैं, वो वजाइना से हो रहे हैं, जिस्म के किसी भी ऑर्फिस से हो रहे हैं, थिक होते हैं, रोपी होते हैं, यानी तार बनाते हैं, अपने ऑर्फिस के साथ चिपक जाते हैं, आसानी के साथ अलहदा नहीं होते। तो काली बाई जो है नेज़ल पॉलिप की बेहतरीन दवाइयों में से एक दवाई है। और फिर हमारी दवाई आती है फास्फोरस, ये भी टॉप ग्रेड मेडिसिन है। और ये किस नेज़ल पॉलिप में इस्तेमाल होती है? ये उस नेज़ल पॉलिप में इस्तेमाल होती है जहाँ ब्लीडिंग जो है साथ में होती है, यानी पॉलिप्स में से जो है बड़ी आसानी के साथ खून का अखराज होना शुरू हो जाता है। एक और हमारी टॉप ग्रेड मेडिसिन है थूजा, और थूजा के लिए मैंने आपको एक बात कही थी कि जहाँ कहीं एबनॉर्मल ग्रोथ आएंगी वहाँ हमारी दवाई थूजा आएगी। अब ये जो ग्रोथ नाक में बन रही है, ये नाक में का कुदरती हिस्सा तो नहीं है, ये तो बाद में बनी है ना, तो ये एबनॉर्मल है। नॉर्मल ग्रोथ तो नहीं है कि जिसको हम कहेंगे कि जी हमारे नाक के अंदर ही पाई जाती है। चूँकि एबनॉर्मल है तो जहाँ एबनॉर्मल का लफ्ज़ आएगा वहाँ पर हम थूजा का इस्तेमाल करवाएंगे। बेतहाशा हमारी मेडिसिन हैं जो नेज़ल पॉलिप के ऊपर इस्तेमाल होती हैं ये, लेकिन नाम के ऊपर जो दो मेडिसिन है जिनको सबसे ज़्यादा शोहरत हासिल है वो लेमिना है और ट्यूक्रियम है। अब यहाँ ये देखिए कि साइन और सिम्टम्स आपको वही मिलेंगे जो मैंने शुरू में आपको बता दिए। लेमिना में क्या है, ये इसमें भी यही सारे आपको सिम्टम मिलेंगे और सूंघने की हिस्स जो है वो ख़त्म हो गई होगी। ट्यूक्रियम जो हमारी मेडिसिन है इसमें क्या आपको एक करेक्टरिस्टिक सेंसेशन मिलेगा, सारे सिम्टम्स आपको वही मिलेंगे और एक करेक्टरिस्टिक सिम्टम क्या मिलेगा कि नाक के अंदर क्रॉलिंग का एहसास पाया जाता है। तो आप चाहें तो नेज़ल पॉलिप के नाम के ऊपर मेडिसिन की सिलेक्शन कर लें, या जो पेशेंट आकर आपको अपने सिम्टम्स बयान कर रहा है उसकी बुनियाद पर आप अपनी मेडिसिन की सिलेक्शन कर लें। जैसे मैंने आपको कहा कि जब कांस्टेंट स्नीजिंग आती है तो हम इलियम को इस्तेमाल करते हैं, हम नेट्रम म्योर को इस्तेमाल करते हैं। और मैंने पहले भी कई दफ़ा आपको बताया कि इलियम का खासा क्या है कि पेशेंट जैसे ही खुली हवा में आता है अपने आप को बेहतर महसूस करता है, और नेट्रम म्योर का खासा क्या है कि जैसे ही पेशेंट बंद कमरे में आता है अपने आप को बेहतर महसूस करता है। ये अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप नेज़ल पॉलिप में किस मेडिसिन को मुंतखब करते हैं। आप पेशेंट के करेक्टरिस्टिक सिम्टम्स को लेकर मेडिसिन की सिलेक्शन करते हैं या आप नाम के ऊपर मेडिसिन की सिलेक्शन करते हैं। तो याद रखिए नाम के ऊपर मैंने आपको बता दिया कि लेमिना और ट्यूक्रियम ये नाम के ऊपर इस्तेमाल होती हैं। आपको पता है कि नेज़ल पॉलिप का पेशेंट आया, आप इन अद्वियात का इस्तेमाल कर देते हैं, और अगर आप पेशेंट की हिस्ट्री लेते हैं, उसके करेक्टरिस्टिक सिम्टम्स लेते हैं, तो फिर आपके पास बेतहाशा अद्वियात है और उनमें टॉप ग्रेड जो हैं वो मैंने आपको बता दी, कैल्केरिया कार्ब, सैंगोनेरिया, फास्फोरस, काली बाइक्रोमियम, और जिस तरह मैंने शुरू में कहा कि एक्यूट कंडीशन में इलियम सीपा है, नेट्रम म्योर है, एकोनाइट है, इवन आप बेलाडोना और ब्राइनिया को भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
जब हम करेक्टरिस्टिक सिम्टम की बुनियाद पर दवा का इंतखाब करते हैं तो हमारे लिए होम्योपैथी वसअत इख्तियार कर जाती है। बाकी आपकी अपनी चॉइस है, मैं हमेशा की तरह कहती हूँ, अगर आप समझते हैं कि आपके पेशेंट इन मेडिसिन के सिम्टम्स में फॉल कर रहे हैं तो इन मेडिसिन का इंतखाब कीजिए। बाकी जो आप, वरना आपके पास चॉइस है, आप किसी भी होम्योपैथिक मेडिसिन का इंतखाब कर सकते हैं। शुक्रिया।